तो दोस्तों टेक रूमर्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ Nokia 6.1 plus के बारे में। तो Nokia 6.1 plus में हमें एक ऑलरेडी OTA update देखने को मिल रहा है और इस OTA update के बाद इस फ़ोन में क्या सब चेंजेस हमें देखने को मिल रहा है इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं। तो आप लोगों से मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करो और ज़रूर से इस वीडियो को शेयर करना ताकि इस चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट मिले। तो चले उसी इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करता हूँ इसके OTA update के बारे में। तो Nokia 6.1 plus में मुझे कल ही OTA update देखने को मिला था और मैं इसको ऑलरेडी अपडेट कर चुका हूँ। और बात यहीं पर आपको क्या सब चेंजेस इसमें देखने को मिलते हैं, तो उन्होंने यहाँ पर मेंशन किया है कि ये बस एक नॉर्मल सा सिक्योरिटी पैच वाला अपडेट है जो आपको हर महीने इस फ़ोन में देखने को मिलता है। लेकिन मुझे इसके अलावा भी कुछ चेंजेस इसमें देखने को मिल रहा है, जो भी इसके बग्स थे वो थोड़े से कम हो गए। तो चलिए मैं उन सब के बारे में आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ओवरऑल जो Nokia 6.1 plus का यूज़र एक्सपीरियंस है वो मुझे थोड़ा सा बेटर देखने को मिला है अगर हम कंपेयर करेंगे इसके पहले वर्जन से। पहले क्या होता था कि कुछ लैग वगैरह हमें देखने को मिलता था जब भी हम नोटिफिकेशन पैनल को खींचते थे, लेकिन अभी के टाइम पर ये पूरी तरीके से फिक्स हो चुका है और ये बहुत ही अच्छी बात है। तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ इसके गेम प्ले के बारे में, तो गेम प्ले में मुझे ज़्यादा कुछ डिफरेंस देखने को नहीं मिला है, लेकिन जो भी बग्स वगैरह थे वो थोड़े से फिक्स हो चुके हैं इस अपडेट के बाद। मैंने पहले भी कहा था अपनी पिछली वीडियो में जो मैंने Nokia 6.1 plus के ऊपर बनाई थी, उसमें मैंने कहा था कि जब भी मैं PUBG खेलता हूँ और जब भी मैं नोटिफिकेशन पैनल को स्वाइप करता हूँ नीचे, तब पूरा जो नोटिफिकेशन होता है वो पूरी तरीके से ब्लैंक होता है। लेकिन अब ऐसा कुछ इशू मुझे देखने को नहीं मिल रहा है, पूरी तरीके से वो फिक्स हो चुका है। तो ये एक अच्छी बात है। और अगर मैं बात करूँ ओवरऑल गेमिंग के बारे में, तो यहाँ पर मुझे ज़्यादा कुछ डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है, सेम टू सेम है, लेकिन हल्का सा लैग मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है जब भी फ़ोन ज़्यादा हीट होता है। तो दोस्तों बस इतने ही चेंजेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं इम्प्रूवमेंट्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर हमें दो इम्प्रूवमेंट्स अपडेट के बाद देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर इसका जो ओवरऑल यूज़र एक्सपीरियंस है वो थोड़ा सा बेटर देखने को मिल जाता है और दूसरा यहाँ पर जो भी बग्स थे Nokia ने ऑलरेडी इस अपडेट के बाद फिक्स कर दिया है, तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन अगर मैं बात करूँ इसके बैटरी हीटिंग इशू के बारे में, तो बैटरी हीटिंग इशू अभी तक Nokia ने फिक्स नहीं किया है, लेकिन हो सकता है वो फ्यूचर में इसको ज़रूर फिक्स कर दे। लेकिन जो सबसे बड़ा इशू था वो था इसका चार्जिंग पोर्ट वाला इशू। तो इसका मुझे ऑलरेडी एक सोल्यूशन मिल चुका है और उस सोल्यूशन को मैं अपनी अगली वीडियो में ज़रूर से शेयर करूँगा, तो आप उस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करना और शेयर भी करना, और अगर आप लोगों को इस चैनल को सपोर्ट करना है तो इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना। और मैं अपनी अगली वीडियो चार्जिंग पोर्ट के ऊपर बनाने वाला हूँ Nokia 6.1 plus में, तो वो वीडियो आप बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, इसलिए बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।